नमस्कार, मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर आपका स्वागत करता है। राजस्थान के दैनिक मौसम की जानकारी इस प्रकार है। पिछले 24 घंटों में राज्य में मौसम शुष्क रहा। राज्य के सभी संभागों में अनेक स्थानों पर उष्ण लहर से तीव्र उष्ण लहर दर्ज की गई। सर्वाधिक अधिकतम तापमान फलौदी में उनचास दशमलव चार डिग्री सामान्य से छह दशमलव तीन डिग्री ऊपर दर्ज किया गया। पूर्वी राजस्थान में कहीं कहीं पर उष्ण रात्रि दर्ज की गई। राज्य में सर्वाधिक न्यूनतम तापमान कोटा में 35.6 डिग्री सामान्य से 4.6 डिग्री ऊपर दर्ज किया गया। आगामी 48 घंटों में राज्य के अधिकांश भागों में अधिकतम तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस की गिरावट होने की संभावना है। राज्य में चल रहे भीषण हीटवेव के दौर से पूर्वी राजस्थान में 30 मई से जबकि पश्चिमी राजस्थान में 31 मई से राहत मिलने की प्रबल संभावना है। एक नए पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से 31 मई को राज्य के उत्तरी भागों में कहीं कहीं मेघगर्जन, आंधी व हल्की बारिश होने की संभावना है। आंधी बारिश की गतिविधियाँ राज्य के पश्चिमी उत्तरी भागों में कहीं कहीं एक व दो जून को भी होने की प्रबल संभावना है। नए विक्षोभ के सक्रिय होने से आगामी तीन चार दिन राज्य के कुछ भागों में तेज सतही हवाएँ 25 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे चलने की संभावना है। हीट वेव से बचाव के सुझाव, गर्मी के जोखिम से बचें, यथासंभव ढके हुए स्थान में रहे, निर्जलीकरण से बचें तथा पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। किसानों को सलाह दी जाती है कि पशुओं को ऊष्मागत तनाव से बचाने के लिए नियमित रूप से सुबह अथवा शाम के समय अपने खेतों में सिंचाई करें। हमसे जुड़ने व अधिक जानकारी के लिए कृपया लिंक्स व मोबाइल ऐप का उपयोग करें। धन्यवाद।